अंजली, अंजली उठ जा, तुने फिर से बिस्तर में सूसू कर दिया, कमरे में कितनी बदबू पहल गई है, रंजीता जोर-जोर से चिला कर अंजली को जगा रही थी, लेकिन अंजली थी कि जाग ही नहीं रही थी, तभी उनके कमरे में रिया आई, अंजली, अंजली उठ सुबह हो गई ओफिस नहीं जाना क्या तभी रिया ने कहा कमरे में कितनी गंधी बद्बू आ रही है वो तो आएगी ही अंचली मैडम ने बिस्तर में ही सुसू कर दिया है क्या ओ माई गौद रिया उसी वक्त कमरे से बाहर निकल गए थोड़ी देर के बाद जब अंचली सो कर उठी नेंद खुल गई अब जा जा के चादर और कपड़े धो ओ नो आज मैंने फिर बेट पर सुसू कर दिया तो है ही आलसी बिस्तर से उठना ना पड़े तो बेट पर ही सुसू कर देती है तेरी सहीली रिया आई थी उसे भी पता चल गया ओ मुझे कुछ करना पड़ेगा तभी अंचली की नजर बेट के बगल में रखे सैनिटरी पैट पर पड़ी हम मिल गया इलाज अब मैं डाइपर पहना करूंगी जब सुसू लगेगी तब बार-बार बात्रूम नहीं जाना पड़ेगा अंचली बाजार से डाइपर खरीद कर ले आती है दूसरे दिन से वो डाइपर पहनने लगती है दरसल अंचली बचपन से ही बहुत तालसी थी बार-बार बात्रूम ना जाना पड़े और हाथ धोने के जंजट से बचने के लिए वो बिस्तर पर ही सुसू कर दे थी धीरे- उसकी पढ़ाई पूरी हो गई और अब तो अंचली की जॉब भी लग गई थी वो एक मल्टी नैशनल कंपनी में इंजीनियर थी अब अंचली पीजी में रहती थी लेकिन बिस्तर में और कपड़े में सुसू करने की आदत अभी भी बरकरात थी पूरे पीजी की लड़कि को अंचली की इस आदत के बारे में पता चल क्या था इन सबसे बचने के लिए अंचली ने डाइपर पहनना शुरू कर दिया इसी तरह से दिनों सब्लिया थी अंचली की उसके ओफिस में काम कर दो